हलो दोस्तों मैं लक्षी तेवतिया जेस्ट फिटनेश यूरिफ चनल में आपका बहुत अस्वागत करता हूं तो कैसे हैं आप लोग तो में तरह आज हम आपको आइसे टॉपिक के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका हमारे लोग सोचते हैं कि बॉडि बिल्डिंग में बहुत अच्छा योगदान है उसका और अभी हमारे जो यूथ हैं हमारे लोग हैं वो यह सोचते हैं कि यार इसको क्या करना हम तो बॉडि बनानी है इसका कई फायदा ही हाँ आज हम बात करेंगे योगा की कि योगा से हम अपनी फिटनेस और बॉडि बिल्डिंग में कैस सकते हैं योगा करके हम कैसे रह सकते हैं कैसे अपनी बॉडि बिल्डिंग कर सकते हैं योगा की मदद से चलिए करते हैं स्टार्ट तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सबसे important point की जो की है testosterone testosterone हमारी body development जो हमinselle muscle growth है उसके अंदर बहुत ज् firmsle growth के अंदर बहुत ही ज्यादा काम आता है तो उसको भी हम अपने योगा की help से काफी increase कर सकते हैं काफी से मतलब एक अच्छे level पे हम testosterone को अपनी body के अंदर रख सकते हैं अगर हम योगा करें तो Because योगा करने से जो हमारा stress है जो mind में stress है वो कम होता है और जो stress का हमारा hormone होता है कार्टिसॉल अगर stress कम होगा तो कार्टिसॉल भी कम होगा कार्टिसॉल एक ऐसा hormone है जो कि हमारी testosterone की जो production है उसको limit करता है उसके production को रोपता है तो मतलब सीधा सीधा आप relation देख लीजिए कार्टिसॉल गरेगा तो टेस्टेस्ट्रोन बढ़ेगा यह बढ़ेगा तो यह घटेगा तो भाया आपका stress कम हो रहा है कार्टिसॉल कम हो रहा है तो यहां से आपका टेस्टेस्ट्रोन जो है वो होता है increase टेस्टरीज। आपका जो प्रेस मुंहों से आपको अच्छे से स्लीप आरे है। और स्लीप में आप जानते ही हैं नींदी अगर अच्छी आएगी तो बॉडी अच्छी बनेगी। नींदte का सीधा सीधा रिलेशन होता है आपकी बॉडी बीलिंग से ये कुछ आसन है और भी कई सारे आसन है अगर इनकी प्रणनसेशन में थोड़ा प्रॉब्लम हो तो आप स्पेलिंग देख कर सकते हैं आपको देखने को मिल जाएगा तो ये कुछ ऐसे आसन है जो कि आपको टेस्टेस्ट्रोन आपके जो टेस्टेस्ट्रोन लेवल है उसको पढ़ाने में काफी help करेंगा और दूसरा है आपका मेटाबॉलिजम और डाइजेशन ये जो मेटाबॉलिजम होता है नाबर अटाइजेशन जो खाना पचाते हैं और बात करें मेटाबॉलिजम की तो मेटाबॉलिजम आपका काफी जाधा important role play करता है हर चीज़ के अंदर अगर आपका fat loss हो, आपकी muscle growth हो, digestion जो है वो बहुत important role play करता है तो digestion and metabolism को increase करने में भी हमारे योगा की बहुत help ले सकते हैं जैसे कि एक आसन होता है उसका नाम है भस्तरिका अगर आप उसको करें तो आपका digestion काफी improve कर देता है तिसरा है fat loss, सारी दुनिया परेशान है इस fat के चक्कर, हमारा fat कम करा दो, हमारा fat बढ़ गया, इसमें भी help करता है तो भाईया यह वाला डंक से सुनिया का आज इस जिसको fat loss करना है जैसा कि मैं बात करी दा था fat loss की, तो जो हमारा योगा है, आसन है, वो fat loss के अंदर हमारी काफी help करते हैं क्योंकि जो हमारा fat loss है, वो oxygen की presence में होता है मतलब जो fat burn होता है, वो oxygen जब हमें body को मिलती है, अच्छी खासी amount में, तब fat को as a energy use करती है तो उसको use करने के लिए हमारा को इस टाइप के आसन करने होंगे, जैसे एक example दूँ, तो अनुलोम, विलोम उसके अंदर हमारी body के अंदर जो oxygen जाती है, बलड के अंदर वो एक अच्छे amount में जाती है, healthy amount में oxygen जाएगी तो fat loss काफी improve होगा, और आपकी muscle growth भी उससे improve होती है, तो जो nutrients है, oxygen हमारी muscles तक पहुचेगी तो muscle काफी अच्छा फील करेंगे और अच्छे से grow होंगे, अनुलोम, विलोम एक normal सा आसन है, छोटा सा, उसकी importance इतनी जादा है कि आप सोच नहीं सकते, तो उसे जरूर करें और fourth इससे joint pain, जो घूटने कटर कटर करते हैं, मैंने maximum लोगों को सुना है, यार हमारे जोडों में दर्द हो रहा है, हमारे नी में दर्द हो रहा है, हमारे कहीं दर्द हो रहा है, हमारे कहां दर्द हो रहा है, ये दर्द हो रहा है, वो दर्द हो रहा है, मतलब joint pain उसमें ब बॉट्य वेक्षिवल सोर्णेस और स्टिफनेस तो आपने देखा होगा जब आपको वर्क आउट करते हैं तो उसके बाद आपको मसल में पेन होता है जो आपने भूडी पार्ट किया उसको अपको सोर्णेस होती है और फिली अगर और प्वाडी बॉडिल नहीं होती तो फ् अगर आप योगा करेंगे तो आपकी बोड़ी में से सोरनेस बहुत जल्दी निकल जाएगी बहुत अच्छा फील करेंगे stress-free जैसे कि मैं आपको टेस्टेस्ट्रोन वाले पॉइंट बताया था stress कम होगा तो टेस्टेस्ट्रोन बढ़ेगा ग्रोथ अच्छी होगी क्योंकि जब वर्काउट करते हैं तो उसके बाद टेस्टेस्ट्रोन गिर जाता है और अगर उसके बाद आप योगा करेंगे तो प्रेस्ट्रोन होगा तो आप समझ सकते हैं बात को वर्काउट के बात करने के लिए आपको बहुत अच्छा है योगा और हां एक और अब तुम भी बताओ भे शारहां मीं बताएंगे क्या अरे हां सारा तुम ही बता रहे हैं सारी नौलिज तो तुम्हारे पास ही है तो द टॉक्सिन को फ्लश करने के लिए उन्हें निकालने के लिए भी हमारा योगा हमारी है करता है सप्लिमेंट तो बात ठीक है नॉर्मल है बट इवन जब को लोग स्टेरोइड का यूज करते हैं तो बोडी में टॉक्सिन का लेवल बहुत जादा हो जाता है तो अगर आपने कोई स्टेरोइड लिया है तो उसके बाद आपको यूगा करना बहुत जरूरी है डूरिंग स्टेरोइड साइकल भी अगर आप यूगा करेंगे तो वह भी आपको बहुत फायदा करेगा आपकी बोडी से टॉक्सिन निकालने के लिए बोडी के अंदर टॉक्सिन का फरक पड़ता है का benefits मिलते हैं आपको तो अगर आपको लगता है अभी कि हमने कुछ चीज छोड़ दी हैं जो नहीं बताई आपकी लिए वो comment में बता दीजेगा हम आपको वहां पर बताएंगे comment 100% आंसर करते हैं और हां अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वह है ना देजिएगा like बटन हां और जैसा कि हम बताएं कोई सब्सक्राइब जरूरे कर दीजिए अपने घर का चैनल है अच्छा चलाओ इसको ठीक है और घंटी बजाना ना भूलिएगा तो जैसा कि भाईया जी ने बताई दिया है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिएगा कोई भी क्वेरियों हो प्लीज बताइब भी क्वेर दीक है और आपको ये वीजिक वीजिए भी क्रहते हुआ गपको जटना आपको जो दू़रे के लाइक कीजिए अच्छरा आपको ये वीक वीजिए अच्छरा लाईकर झाले है खिए तो खितितना दो जके ठापको चाहिएगा है कि पेएगाी